Hello everyone, welcome to our YouTube channel Prashant Education Hub. आज हम कुछ आइटम एंड फ्रेजेस के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये जो आइटम एंड फ्रेजेस आज हम पढ़ेंगे वो हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हैं बेसिकली, और बेसिकली उसमें हम CET का जो एग्ज़ाम होता है Delhi polytechnic का, उसके बारे में हम उसके लिए हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि English के क्वेश्चन में जो CET का क्वेश्चन आता है उसमें क्या होता है कि जो English के क्वेश्चन में एक या दो आइटम्स ज़रूर होते हैं, ठीक है। तो अगर आप अपने एक या दो नंबर सिक्योर करना चाहते हैं तो इस video को एंड तक देखिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो है हमारा वो क्या है, a wee bit. A wee bit का मतलब क्या है कि अ लिटिल। क्या है इसका मतलब? अ लिटिल। ये आइटम जो है हम बेसिकली यूज़ करते हैं कि जब मतलब अ लिटिल का मतलब क्या होता है कि बहुत ही छोटे छोटे या बहुत ही छोटा। इसको हम अ वी बिट को भी ये बोल सकते हैं कि अ वेरी स्मॉल अमाउंट में, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में जब हम किसी चीज़ के बारे में बोलते हैं कि I am a bit wee bit confused, you word जब यूज़ करते हैं तो मतलब बहुत ही छोटे स्तर पर लिटिल के लिए इसका यूज़ किया जाता है अ वी बिट का, ठीक है। अब जो नेक्स्ट आइटम है हमारा क्या है, out of the wood. Out of the wood का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, free from difficulties and danger. जब हम डेंजर से फ्री होते हैं या डिफ़िकल्टी से फ्री होते हैं, मतलब क्या है, जैसे कि हम आ, आ, किसी डेंजर में है, उसकी जस्ट बाद हम अगर हमसे कोई कुछ पूछ रहा है तो हम या खुद भी हम खुद ही बोलते हैं कि we are the out of the woods now, ठीक है। तो out of the woods now का मतलब क्या है, when we are free from danger, ठीक है। जब हम डेंजर से क्या होते हैं, फ्री होते हैं, तो उस तब हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं, क्या आइटम यूज़ करते हैं, that is out of the word wood, ठीक है। नेक्स्ट वन क्या है, under his thumb. Under his thumb का मतलब क्या है कि जैसे अंडर his thumb का मतलब कि कोई किसी के कंट्रोल में है, है ना, कोई किसी के कंट्रोल में, अंडर his और हर कंट्रोल, ठीक है। तो बेसिकली जो सर्वेंट्स होते हैं वो अपने uh, जो उनका जो uh, मालिक होता है उसके कंट्रोल में होते हैं, है ना। तो इसका uh, जब हमें किसी को अपने कंट्रोल के अंदर बताना है तो हम उसको किस आइटम का यूज़ करेंगे, अंडर his thumb, ठीक है। इसको हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं कि he was very much under the thumb of his father. जैसे कि बेसिकली तुमने देखा होगा कि कुछ कुछ बच्चे जो होते हैं वो अपने पापा से बहुत ज़्यादा डरते हैं ना, तो बेसिकली वो उनकी बात मान रहे हैं। तो मतलब क्या है कि कोई बच्चा है जो अपने पेरेंट के कंट्रोल में है या अपने फादर के कंट्रोल में है, तो हम वहाँ पर अंडर his thumb use करेंगे, ओके।
नेक्स्ट आइटम है हमारा between the devil and the deep sea, ठीक है। इसको हम इस तरीके से पढ़ सकते हैं या इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि हम मुहावरे में तुमने सुना होगा बेसिकली कि क्या बोलते हैं कि एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई, है ना। मतलब कि दो ऐसी सिचुएशंस हैं बिटवीन टू डेंजर्स, मतलब कि दो ऐसी सिचुएशंस हैं जिन जिसमें हमें समझ हमें एक हमें दोनों सिचुएशन में से हम क्या चूज़ करें ये हमें समझ नहीं आ रहा होता, क्योंकि एक तरफ तो क्या होता है कुआं है और एक तरफ क्या है खाई है, तो दोनों ही जो चीज़ें हैं वो डेंजर सिचुएशन में हमें पुट कर रही हैं, डाल रही हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा burn the midnight oil. Midnight oil, burn the midnight oil का मतलब क्या है, वर्क और study harder, work study harder. अब कोई वर्क कर रहा है, मतलब आधी रात को जग करके काम कर रहा है, रात की देर तक काम कर रहा है, तब हम यहाँ पर ये वाला यूज़ करते हैं कि work late into the night, ठीक है। तो वर्क हार्डर, कोई एम्प्लॉय है जिसको कुछ काम मिला हुआ है तो वो लेट नाइट तक काम कर सकता है, या कोई स्टूडेंट है जिसका एग्ज़ाम है तो वो लेट नाइट तक पढ़ सकता है, है ना। तो यहाँ पर हम सेंटेंस इसको यूज़ करके बना सकते हैं, like I am giving example that Jiminy has been burning the midnight oil lately, I guess she has a big exam coming up. मतलब क्या है कि उसका एग्ज़ाम आने वाला है जिसकी वजह से वो क्या कर रही है, पढ़ रही है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट जो है हमारा वो है क्या, hoping against a hope. Hoping against a hope का मतलब क्या है कि हम सोच रहे हैं, हम ऐसा सोच रहे हैं कि कुछ ऐसा हो जाए, लाइक like, हम एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हैं और हमारा रिज़ल्ट आने वाला है and we are thinking that कि हम क्या कर जाएं, टॉप करें या हम फर्स्ट आ जाएं ऐसा कुछ क्लास के अंदर, बट हमें पता है कि हमने इतना नहीं पढ़ा है कि हम फर्स्ट आ जाएं, ठीक है। तो हम ऐसा होपिंग अगेंस्ट होप, मतलब जो हम होगा उसके अगेंस्ट होप कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट सोच रहे हैं, ठीक है। तो इसको हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं, इसको विदाउट होप भी कहते हैं, विदाउट होप, ठीक है। तो होपिंग अगेंस्ट दी होप का मतलब कि हम कुछ ऐसा होप कर रहे हैं जो नहीं होगा, लेकिन हम फिर भी उसके बारे में ऐसा सोच रहे हैं कि वो होगा, ठीक है। नेक्स्ट आइटम जो है हमारा rain cats and a dog. Rain cats and a dog का मतलब क्या होता है, देखो ये जो यहाँ पर कैट्स और डॉग बेसिकली इंडिया में तो एनिमल्स का नाम है, लेकिन इस यहाँ पर आइटम में इसका यूज़ किया गया है, ठीक है। यहाँ पर कैट्स और जो डॉग है ये इसका ग्रीक ग्रीक जो लैंग्वेज है उसमें अलग मतलब होता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो रेन कैट्स एंड डॉग है इसका मतलब क्या है कि रेन हैवीली, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही होती है, अनयूजुअली इतनी नहीं होती, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रेन हैवीली। इसको हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, I think I will stay home today, ठीक है।
क्योंकि it's raining cats and dog, क्योंकि आज बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ही हैवीली रेन हो रहा है, जिसकी वजह से हो सकता है कि आज मुझे घर पर रुकना पड़ जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पर इस तरीके से इस आइटम का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वन जो हमारा आइटम है वो क्या है, नो एविल। नो एविल का मतलब without success, without success, without success का मतलब without any result. Like we are discussing in something, हम कुछ डिस्कस कर रहे हैं लेकिन हमें पता है कि उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। विदाउट सक्सेस नो एविल का मतलब कि हम कुछ काम कर रहे हैं लेकिन हमें, हमें उसका रिजल्ट क्या है पहले से पता है, समझ में आ रहा है, पहले से पता है, हमें पता है कि उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, लेकिन हम फिर भी वो काम कर रहे हैं। हमें ये पता है कि हमें उसका कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, विदाउट एनी रिजल्ट, ठीक है, लेकिन फिर भी हम उस वर्क को कर रहे हैं, that is no evil. Okay, इसमें हम इस तरीके से कह सकते हैं कि they try to discuss the issues calmly. कोई इंसान है या कुछ टुक ऑफ पीपल्स हैं जो क्या कर रहे हैं, एक इशू को कामली सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं, बट नो एविल, बट उनको पता है कि इसका कोई रिजल्ट होने वाला नहीं है, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट आइटम, ठीक है, like a cat on a hot bricks. Like a cat on a hot bricks का मतलब क्या है कि जैसे कि हम किसी बहुत, हम क्या है बहुत ही ज़्यादा नर्वस हैं, लाइक हमारा एग्ज़ाम होने वाला है या हमारा इंटरव्यू है या हमारा स्टेज पे कोई स्पीच है या हमें कोई कॉन्फ्रेंस मीटिंग क्या करनी है, होस्ट करना है उसके अंदर, ठीक है। तो उस टाइम पर जो मोस्ट ऑफ जिसका फर्स्ट टाइम है वो हो सकता है कि वो क्या हो, नर्वस हो। जो स्टूडेंट्स होते हैं वो एग्ज़ाम के लिए नर्वस होते हैं बेसिकली, ठीक है। तो अगर कोई नर्वस है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, like a cat on hot bricks. Okay, next है हमारा out of the question. Out of the question का मतलब क्या है कि इम्पॉसिबल, हम इसको इस तरीके से कह सकते हैं कि जैसे कि मान लो कि कोई एक्सपेंसिव कार है जो मार्केट में आई है, ठीक है, तो हम उसके बारे में कह सकते हैं कि a new car is out of the question because it's too ex it's just too expensive. मतलब क्या है कि वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, जिसकी वजह से इम्पॉसिबल क्यों कह रहे हैं यहाँ पर कि बहुत सारे लोगों के लिए वो खरीदना क्या है, इम्पॉसिबल है, because because it is too expensive, ठीक है। तो आउट ऑफ द क्वेश्चन का मतलब क्या है कि कोई चीज़ जो है आउट ऑफ द क्वेश्चन है, दैट इज़ कुछ लोगों के लिए क्या है वो इम्पॉसिबल है वो चीज़ करना, ठीक है, या उस चीज़ का होना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, at arm's length. At arm length, arm length का मतलब क्या है कि जैसे इसमें लिखा है कि to keep at a distance, मतलब कि एक हाथ की दूरी पर रहना किसी से, ठीक है। अब देखो इस मुहावरे का मतलब क्या है। इस मुहावरे को हम बेसिकली तब यूज़ करते हैं जैसे कि आ, जो आ, जैसे कि बेसिकली जो कुछ लोग होते हैं वो अपने रिलेटिव से दूरी बना के रखते हैं because you know fighting वगैरह हो जाती है, ठीक है। या अपने किसी भी ऐसे इंसान से या किसी भी ऐसी चीज़ से वो क्या करते हैं, अपने आप को थोड़ी डिस्टेंस मेंटेन करके रखते हैं, that is at arm length, to keep a distance. Okay, इसको हम इस तरीके से कह सकते हैं, इसका सेंटेंस हम इस तरीके से बना सकते हैं कि हम किसी को क्लोजली, हम किसी को क्या कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका सेंटेंस जो है हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, for most of many adults life I have kept people at arm's length. मतलब कि उसने अपनी एडल्ट लाइफ में क्या किया है, बहुत सारे लोगों को एक हाथ की दूरी पर रखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइटम की तरफ मूव करते हैं, spread like wild fire. Spread like wild fire. अब इस आइटम का जो यूज़ है वो आपको बहुत अच्छे से पता होगा, क्योंकि देखो spread like a wild fire ऐसी कौन सी चीज़ है जो एकदम जंगल की आग की तरह फैलती है, लाइक न्यूज़। जो न्यूज़ होता है वो क्या होता है, जंगल में जैसे आग फैलता है वैसे ही जो न्यूज़ है वो फैलती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि spread like wild fire means spread quickly या स्पीड एट अ रेट, या फिर spread at a fast rate, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्या है हमारा, tooth and tail, tooth tooth and nail, sorry tooth and nail. Tooth and nail का मतलब कि आ, आ, हम कहते हैं ना कि एड़ी चोटी का जोड़ लगाना, लाइक इस तरीके से इसका मतलब है कि आ, ऐसा कुछ मतलब है इसका, ठीक है, कि आ, वो इंसान जो है अपने पूरे पावर्स के पावर का यूज़ करके, विद ऑल वंस पावर, ठीक है, पूरे पावर का यूज़ कर रहा है अपना, ठीक है, या उसके पास सारे पावर्स हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आइटम है हमारा the gift of gab. Gift of gab का मतलब क्या है कि कोई इंसान है जिसके अंदर, जिसके पास टैलेंट फॉर स्पीकिंग, मतलब कि वो बहुत ही फ्लुएंटली स्पीक बोल सकता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, गिफ्ट ऑफ गैब, ठीक है। इसमें हम इस तरीके से कह सकते हैं कि my friend had a gift of the gab. Okay, next item की तरफ मूव करते हैं, like a fish out of water. Fish out of water, अगर फिश को पानी से निकाल दिया जाए तो क्या होगा? ऑब्वियसली उसके लिए स्ट्रेंज सिचुएशन है, है ना। स्ट्रेंज सिचुएशन क्यों है कि वो बेसिकली रहता कहाँ पर है, पानी के अंदर, लेकिन अगर उसको पानी से निकाल दिया जाए तो क्या होगा, वो उसके लिए स्ट्रेंज सिचुएशन होगी और उसमें उसकी डेथ भी हो जा हो सकती है अगर वो ज़्यादा देर तक पानी से बाहर रहता है तो, है ना। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे कि फिश जो है वो एक स्ट्रेंज सिचुएशन में है। लाइक आप ऐसा कह सकते हैं कि आपने कभी कंप्यूटर यूज़ नहीं किया और कोई आपको बोले कि आप कंप्यूटर यूज़ करके दिखाओ या कंप्यूटर में कुछ करके दिखाओ, ठीक है।
तो कंप्यूटर में कुछ यूज़ कर, यूज़ करने के लिए अगर आपको बोल रहे हैं तो वो, और आपको आता नहीं है, तो वो क्या है आपके लिए, क्या है, एक स्ट्रेंज सिचुएशन है, ठीक है, स्ट्रेंज सिचुएशन है। उस केस में उसके लिए हम एक तरीके से एक एग्जाम्पल ले सकते हैं, like using a computer for the first time Shruti felt like a fish out of the water. मतलब श्रुति ने जब पहली बार कंप्यूटर यूज़ करने किया तो उसको कैसा लगा, fish out of the water, क्योंकि वो उसके लिए स्ट्रेंज सिचुएशन थी, है ना, कि मतलब उसने कभी उस चीज़ को यूज़ किया नहीं है लेकिन आज उसको यूज़ करने के लिए कहा जा रहा है, तो that is a strange situation for her. Okay, next next item की तरफ चलते हैं। One at at one's beck and call. Beck and call का मतलब क्या है यहाँ पर, under his control. Like servants जो होते हैं वो अपने मालिकों के कंट्रोल में होते हैं, तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। लाइक समवन जो क्या करे, किसी के ऑर्डर को इमीडिएटली माने, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, someone under his control. Okay, next item की तरफ चलते हैं। In hot water. In hot water का मतलब कि इन ट्रबल, कोई बहुत परेशानी में है तो हम उसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि in hot water, someone in hot water, या आई हैव, मेरे पास ऐसी सिचुएशन थी, या कभी मैं हॉट वाटर में थी, मतलब कि मैं ट्रबल में थी या परेशानी में थी, ठीक है। तो आ, जब कोई परेशान होता है या मुसीबत में होता है तब हम यहाँ पर उस इस आइटम का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद in high spirits. High spirits का मतलब क्या है कि इंसान का जो मूड है वो काफ़ी चेयरफुल है या बिहेवियर काफ़ी चेयरफुल है। मतलब जैसे कि कोई टीम है वो जीत के आई है, लाइक कोई सी भी टीम हो सकती है, स्पोर्ट्स में कोई भी कोई भी टीम हो सकती है, ठीक है, और वो ची जीत कर आई है तो उस वक्त जो उनका मूड होता है वो कैसा होता है, चेयरफुल होता है काफ़ी मूड, है ना। तो उनके स्पिरिट्स उस वक्त क्या होते हैं, काफ़ी हाई होते हैं। तो उस वक्त हम ये कह सकते हैं कि जो टीम है उसके अंदर क्या है, team returned in a high spirit. जो टीम जो वापस आई तो चेयरफुल मूड में आई, हाई स्पिरिट्स के साथ आई। ओके, सो ये हमारा था लास्ट आइटम, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप प्लीज़ इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, और वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। और मैं आशा करती हूँ कि आपको आपकी ये वीडियो जो है, ये आइटम वाली वीडियो, वो आपको बहुत ही हेल्पफुल हो। Thank you for watching our video.